Hello everyone, welcome to Bandana academy. तो आज हम evs का फुल रिवीजन करेंगे और evs के फुल रिवीजन पर पहले भी आपको क्लासें दी जा चुकी हैं और आज की ये video थोड़ा लंबी हो सकती है, लेकिन आप धैर्य के साथ अवश्य बने रहें। video के लास्ट तक आप अवश्य देखें, इसमें आपका फुल रिवीजन होगा और ये आपके लिए एक बेहतर भूमिका निभाएगी। आपकी परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है ये आपके लिए क्लास, तो आप video को लास्ट तक अवश्य देखें। तो चलो शुरुआत करते हैं। बांस और रस्सी के पुल का उपयोग किया जाता है, तो ये आपका कहाँ किया जाता है? असम, ठीक है। और इस पर आपको ncert अवश्य पढ़नी है। ncert से आपके सीधे सीधे पंद्रह नंबर पूछे जाते हैं। तो बांस और रस्सी के पुल का उपयोग कहाँ किया जाता है? असम में, क्योंकि यह बारिश ज़्यादा होती है और बारिश ज़्यादा होने से बांसों के खंभों को, ठीक है, और यानी बांसों को गाड़ लिया जाता है और उस पर रस्सी को बांध करके पुल का निर्माण किया जाता है। तो ये कहाँ किया जाता है? ये असम में। और बांस और रस्सी के पुल से बच्चे स्कूल जाते हैं असम में, ये ठीक है, यात्रा में आपका आता है चैप्टर। तो बांस और रस्सी के पुल का उपयोग असम में किया जाता है और बच्चे स्कूल जाते हैं। ट्रॉली, तो ट्रॉली से कहाँ का, कहाँ के बच्चे प्रयोग करते हैं और स्कूल जाने के लिए? तो ये लद्दाख के बच्चे। फिर है आपका सीमेंट के पुल। तो सीमेंट के पुल आपको सामान्य क्षेत्र यानी समतल क्षेत्रों में, मैदानी क्षेत्रों में, पानी के ऊपर, नदियों के ऊपर बने हुए मिलते हैं। तो ये यहाँ के बच्चे जाते हैं। बल्लम, बल्लम ये लकड़ी की छोटी नाव होती है और केरल के बच्चे बल्लम से स्कूल जाते हैं, बल्लम के प्रयोग करते हैं। बच्चे ही नहीं बड़े भी इन सभी चीज़ों का करते हैं, लेकिन हमारी जो ncert की बुक है तो उसमें बच्चों के ऊपर ही ये दिया गया है कि किस तरीके से बच्चे स्कूल जाते हैं। तो बल्लम यानी छोटी लकड़ी की नाव से केरल के बच्चे स्कूल जाते हैं। ऊँट गाड़ी का प्रयोग कहाँ के बच्चे करते हैं? तो ये आपके राजस्थान के हैं। और ये सारी चीज़ें ncert बुकों में हमने पहले से पढ़ ली है और अगर आपने video नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप अवश्य देखें। और अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लें। बैलगाड़ी, तो बैलगाड़ी भी आपको मैदानी इलाकों में देखने को मिल जाती है, खास करके गांवों में। रास्ते पथरीले और आसमान कहाँ होते हैं? ये पहाड़ों में होते हैं, यानी उत्तराखंड में पाए जाते हैं। अब बात पक्षियों की करते हैं तो ज़्यादातर पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। कैसी होती हैं? सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं, यानी क्योंकि उनके सिर के दोनों तरफ होती है तो वो एक साथ दो चीज़ों को देख सकते हैं। जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है, वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। आपने देखा भी होगा कि पक्षी जब भी इधर उधर देखते हैं तो अपनी गर्दन को घुमाते हैं। पक्षी जब दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है। आगे बढ़ेंगे हम।
और जब अलग अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनके देखने का दायरा बढ़ जाता है। यानी जब एक ही चीज़ को देखते हैं तो उनकी दूरी का एहसास होता है, ठीक है। और जब अलग अलग चीज़ों को देखते हैं तो उनको देखने का दायरा क्या है, वो बढ़ जाता है। चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे चार गुना ज़्यादा दूर से देख पाते हैं। और ये प्रश्न आपका कई बार पूछा भी गया है, अभी 2024 में भी आपका प्रश्न पत्र में ये पूछा गया था। ज़्यादातर ये लाइन आपकी अवश्य पूछी जाती है, यानी चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे कितने गुना ज़्यादा देख पाते हैं। और वहाँ हम क्या है कंफ्यूज हो जाते हैं, आपको दिया गया होता है छः गुना, आठ गुना, चार गुना, दो गुना, ठीक है। तो ये हमसे चार गुना ज़्यादा दूर देख पाते हैं। जो चीज़ें हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती हैं वही चीज़ें ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। एक पक्षी की आंखें उसके सिर पर होती हैं, उनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद यानी कान होते हैं। इन्हीं छेदों की मदद से पक्षी सुन सकते हैं, यानी सुनते हैं। जैसे कि हम लोगों के कान होते हैं, कुछ जानवरों के कान होते हैं, इस तरीके से पक्षियों के कान नहीं होते। छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं, यानी इनके छोटे छोटे छेद होते हैं और ये उन्हीं से सुनते हैं। हमारी तुम्हारी तरह इनके कान नहीं होते हैं। मगरमच्छ के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन हम उन्हें आसानी से देख नहीं सकते। जानवरों पर अलग अलग पैटर्न उनकी त्वचा पर बालों के कारण होते हैं। किसी जानवर के शरीर पर बालों के बिना कोई पैटर्न नहीं होता। यानी आपने देखा होगा कि जो भी मतलब जानवर होते हैं तो किसी पर लंबी लंबी धारियाँ होती हैं, किसी पर गोले होते हैं, तो ये उनके बालों के रंग से होते हैं, क्योंकि उनके जो बाल होते हैं उनके शरीर पर, तो उनके जो बालों का कलर मतलब कहीं रंगों का होता है, काला, पीला, सफ़ेद, यानी दो तीन कलर के बाल उनके होते हैं और उन, उन्हीं से इनके ऊपर ये पैटर्न यानी धारियाँ बनती हैं। और यहाँ से भी ये प्रश्न आपका ये 2016 में भी पूछा गया है और उसके बाद भी आपका कई बार पूछा गया है। कान वाले जानवर शरीर पर बाल यानी जन्म देते हैं, यानी जिन जानवरों के शरीर पर बाल होते हैं और कान होते हैं तो वो बच्चों को जन्म देते हैं, ठीक है। शरीर के बाहर बिना कान यानी छेद वाले जानवर अंडे देते हैं, यानी जिनके कान नहीं होते हैं और, और बाल भी नहीं होते हैं तो वो जानवर क्या देते हैं, अंडे देते हैं। सबसे बड़ी मादा हाथी झुंड की मुखिया बन जाती है। और देखो प्रश्न आपका यहाँ से कई बार पूछा गया है, हाथियों से प्रश्न आपका ज़्यादातर हर साल पूछा जाता है, यानी ज़्यादातर हर साल ही पूछ लिया जाता है। तो सबसे बड़ी मादा हाथी जो झुंड की मुखिया बन जाती है और झुंड में कोई नर हाथी नहीं होते, वे चौदह या पंद्रह साल की उम्र में ही झुंड छोड़ देते हैं, यानी चौदह पंद्रह साल तक ही जो नर हाथी होते हैं वो झुंड में रहते हैं।
एक वयस्क हाथी एक दिन में सौ किलो तक पत्ते और टहनियाँ खा सकता है। हाथी दिन में केवल दो से चार घंटे सोते हैं। कीचड़ हाथी की त्वचा को ठंडा रखता है। उनके बड़े बड़े कान भी पंखे की तरह काम करते हैं। वे खुद को ठंडा रखने के लिए उन्हें फड़फड़ाते हैं। झुंड में दस से बारह मादा हाथी बच्चे होते हैं। अब देखो एक वयस्क हाथी एक दिन में कितने किलो पत्तियाँ खाता है तो ये सौ किलो। और कारण अवकथन में आपका ये प्रश्न पूछा जाता है या फिर आपके चार पांच ऑप्शन दिए दिए जाते हैं, उनमें से आपके एक या दो गलत दे दिए जाते हैं कि इनमें से निम्न में से एक गलत है या निम्न में से एक सही है, तो वहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एक एक लाइन आपको अवश्य पता होना चाहिए कि झुंड की जो मुखिया होती है वो कौन होती है, तो ये मादा हाथी होती है और सबसे बुजुर्ग होती है। और झुंड में जो भी नर हाथी होते हैं तो वो चौदह पंद्रह साल तक ही रहते हैं, इसके बाद वो नहीं रहते हैं। एक वयस्क हाथी सिर्फ सौ किलो तक ही पत्तियाँ और टहनियाँ एक दिन में खाता है। इसके ऑप्शन आपको मिल जाते हैं दो सौ, तीन सौ, और आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और ये ज़्यादा देर तक नहीं सोते हैं, दो से चार घंटे ही सोते हैं। कीचड़ में खेलना भी इनको पसंद है। और इनका वेट भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो यानी वेट कितना होता है, तो वेट इनका दो सौ के जी होता है। और पत्ती और झाड़ियाँ कितनी खाते हैं, तो पत्ती और झाड़ियाँ ये आपके सौ के जी खाते हैं। खेजाड़ी गांव राजस्थान में जोधपुर के पास है। लगभग तीन सौ साल पहले इस गांव के लोगों को बचाया था। खेजाड़ी गांव के लोग बिश्नोई कहलाते थे। खेजाड़ी का पेड़ ज़्यादा पानी के बिना बड़ा हो सकता है। ये फलियां देता है और कीड़ों से प्रभावित नहीं होता है। तो देखो, आप कोई भी चीज़ें हैं डिटेल में अगर पढ़ना चाहते हो, यहाँ सिर्फ आपका रिवीजन हो रहा है। अगर आपने ncert नहीं पढ़ा है तो ये क्लास आपके लिए इतनी ज़्यादा बेहतर साबित नहीं होगी। तो अगर आपने ncert पढ़ी है, अब देखो अगर आपने ncert नहीं पढ़ी है तो ये इतनी बेहतर क्लास आपके लिए नहीं होगी, तो इसलिए आपको ncert अवश्य पढ़नी है। देखो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, अगर आपने नहीं पढ़ी है तो आप मान के चलिए एक दिन में ही evs के लिए बता दूं, evs के लिए आप एक दिन में ही ncert पढ़ सकते हो। ncert की बुक्स आप अवश्य पढ़िएगा। और अगर आप पीडीएफ से पढ़ना चाहते हो, आप आपके पास बुक्स नहीं है तो टेलीग्राम चैनल पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। आपको कक्षा तीन, कक्षा चार और कक्षा पाँच की ही बुक पढ़नी है। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बुक है, ठीक है। एक बार आप उनको अवश्य पढ़ लीजिएगा और उनको एक बार आप पढ़ने के बाद और ये वन लाइनर पढ़ते हो तो मान के चलिए आपके पूरे के पूरे नंबर पंद्रह में से पंद्रह नंबर जो भी आपके ncert बुकों से पूछे जाते हैं अवश्य आएंगे, ठीक है। तो खेजाड़ी का पेड़ ज़्यादा पानी के बिना बड़ा हो सकता है, ये फलियां देता है और कीड़ों से प्रभावित नहीं होता है। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में बोचाचा गांव है। मधुमक्खियां अक्टूबर से दिसंबर तक अंडे देती हैं और ये आपका पूछ भी लिया जाता है। और ये यहाँ आपके ये माह है, आपको सितंबर दे दिया जाता है, ठीक है, कभी जनवरी दे दिया जाता है, इस तरीके से बदल दिए जाते हैं। तो ये आपको करेक्ट याद रखनी है, कब है आपकी, अक्टूबर से दिसंबर। प्रत्येक मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में केवल कुछ नर होते हैं।
छत्ते में अधिकांश मधुमक्खियां श्रमिक होती हैं। श्रमिक के रूप में नर मधुमक्खियों की कोई विशेष भूमिका नहीं होती है। ट्रेन कच्छ गुजरात में गांधी धाम से शुरू होती है। गुजरात का खाना ढोकला, चटनी, नींबू चावल, मिठाई के साथ। मडगांव गोवा में है। गोवा से केरल तक के मार्ग में कुल 2000 पुल और बानवे सुरंगें हैं। कोझिकोड दक्षिण भारत में केरल राज्य में मालाबार तट पर एक शहर है। इसे कालीकट के नाम से भी जाना जाता है। गुजरात से केरल के रास्ते में ट्रेन पार करती है महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, फिर भारतीय राज्य केरल में पहुंचती है। अब मलयालम देखो, जहाँ ये भाषा बोली जाती है तो यहाँ से भी प्रश्न आपका बनता है। मलयालम, मलयालम ये केरल की है बोली है। कोंकणी कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा और केरल के कुछ हिस्सों में। मराठी महाराष्ट्र, गोवा, दमन, दीव, दादरा और नगर हवेली। गुजराती गुजरात में। कन्नड़ कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, एम एच यानी महाराष्ट्र। और ये आप देख पा रहे होंगे ये ट्रेन का टिकट है, ठीक है। तो इस पर क्या-क्या अंकित होता है इस सब के बारे में आपका प्रश्न भी बनता है। तो यहाँ से हम आपका प्रश्न पूछ लिया जाता है कि ट्रेन पर क्या-क्या अंकित होता है और किस-किस की हमें जानकारी मिलती है, तो कहाँ से कहाँ तक जाती है, ये सारी चीज़ें हैं। और आपका इसमें मतलब कितने बजे से कितने बजे तक जाएगी, ये सारी चीज़ें हमें ट्रेन टिकट से मिलती हैं। अब बात करते हैं कर्णम मल्लेश्वरी की। क्या तुमने अखबार में इनके बारे में पढ़ा है? कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर यानी भार उत्तोलक हैं। ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। इनके पापा पुलिस में हवलदार हैं। जब ये बारह साल की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास करने लगी थी। अब वे एक बार में 130 किलोग्राम तक वजन उठा लेती हैं। कर्णम ने भारत के बाहर, ठीक है, बाहर नहीं है, बाहर है ये, उनतीस मेडल जीते हैं। उनकी चार बहनें भी रोज वजन उठाने का अभ्यास करती हैं। फेरी केरल में उपयोग की जाने वाली एक प्रकार की नाव है। विवरण आप ट्रेन टिकट पर पा सकते हैं। तो ट्रेन टिकट पर आपको क्या क्या मिलेगा? ट्रेन नंबर, यात्रा की शुरुआत की तारीख, बर्थ और कोच संख्या, किराया यानी टिकट की लागत और दूरी, ये सारी चीज़ें आपको टिकट से मिलती हैं। अब आपके प्रश्न भी हैं, जैसे मान के चलिए ट्रेन टिकट पर पीएनआर दिखाता है, तो ये क्या दिखाता है? यात्री की संख्या का रिकॉर्ड, यात्री का नाम रिकॉर्ड, व्यक्तिगत नाम रिकॉर्ड या व्यक्तिगत संख्या रिकॉर्ड। तो राइट आंसर आपका क्या है? सी, यानी व्यक्तिगत नाम रिकॉर्ड। आरक्षित रेल टिकट से निम्नलिखित में से कौन सी जानकारी प्राप्त की जा सकती है?
बुकिंग की तारीख और समय, यात्रा शुरू होने की तारीख और समय, कोच नंबर, बर्थ नंबर और किराया, यात्रियों का नाम, आयु और लिंग, नाम, बोर्डिंग स्टेशन और अंतिम स्टेशन के साथ ट्रेन नंबर, गंतव्य पर पहुंचने की तिथि और समय। ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, यानी ए, बी, सी और डी, यानी ये सभी आपके आ, बताए जाते हैं। ठीक है, लेकिन आपका ई नहीं होगा। आगे बढ़ेंगे। फूलों की घाटी उत्तराखंड की पहाड़ियों में पाई जाती है। गेंदा, जेनिया आदि फूलों का उपयोग कपड़ों को रंगने के लिए किया जाता है। उत्तर प्रदेश में कन्नौज जिला इत्र बनाने के लिए प्रसिद्ध है और ये प्रश्न आपका यहाँ से पूछा भी जाता है कि यानी इत्र बनाने के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है आपका, तो ये आपका कन्नौज जिला प्रसिद्ध है। और ये किस राज्य में है, तो ये आपका उत्तर प्रदेश में है। ये एक पेंटिंग है जिसे आप देख पा रहे होंगे। इसमें देखो आपके यानी फूल पत्ती बने हुए हैं, मनुष्य भी बने हुए हैं, ठीक है, पक्षी भी दिखाए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और इस पेंटिंग का नाम है आपका मधुबनी। क्या नाम है इसका? मधुबनी। चित्र में डिजाइन को मधुबनी कहा जाता है। ये लोक कला का एक बहुत पुराना रूप है। बिहार में एक जिला है जिसे मधुबनी कहा जाता है, उसी के नाम पर इस पेंटिंग का नाम पड़ा। ये चावल के पाउडर के पेस्ट से बनाई जाती है जिसमें रंग मिलाया जाता है। इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूलों और पेड़ों के रंगों आदि का उपयोग किया जाता है। चित्रों में इंसानों, जानवरों, पेड़ों, फूलों, पक्षियों, मछलियों आदि कई अन्य जानवरों को दिखाया गया है। बेलवनिका गांव कर्नाटक में है। गीजूभाई बधेका गुजरात में रहते थे। उन्होंने बच्चों के लिए कई कहानियां लिखी। एक भारतीय रॉबिन अपने अंडे सड़क के किनारे पत्थरों के बीच देता है, यानी ये एक चिड़िया का नाम है जिसे कल चिड़ी भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसे? भारतीय रॉबिन, यानी इसे कल चिड़ी भी कहते हैं। तो ये अपने अंडे कहाँ देती है? ये सड़क के किनारे पत्थरों के बीच से अपने अंडे देती है। कोयल कौवे के घोंसले में अपने अंडे देती है, यानी कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है। पक्षी अपने अंडे देने के लिए ही घोंसले का उपयोग करते हैं, बाकी समय में वो सिर्फ वृक्षों पर ही रहते हैं, घोंसले में नहीं रहते हैं। चूजे बड़े होने के बाद पक्षी अपना घोंसला छोड़ देते हैं। नल्लमदा आंध्र प्रदेश में है। हिलगुंडी कर्नाटक में है। हिलगुंडी में बच्चों की पंचायत को भीम संघ कहा जाता था। बरगद के पेड़ के बारे में जो लटकती हुई शाखाओं की तरह दिखता है वह वास्तव में इस पेड़ की जड़ें होती हैं। डेजर्ट ओक यानी राजस्थानी ओक एक पेड़ है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। अब देखो खेजाड़ी और राजस्थानी ओक, इन दोनों में कंफ्यूजन हो जाता है। तो खेजाड़ी आपका राजस्थान में पाया जाता है और ये राजस्थानी ओक आपका ऑस्ट्रेलिया में।
ओक के पेड़ की जड़ें गहराई तक जाती हैं और पानी पेड़ के तने में जमा हो जाता है। असम में चावल की नई फसल के अवसर पर बिहू उत्सव मनाया जाता है। और ये जो रेगिस्तानी जो ओक होता है, ठीक है, इसके तने में जो पानी जमा हो जाता है तो लोग क्या करते हैं कि इसके उसमें तने में पाइप डाल करके उस पानी का उपयोग करते हैं पीने के लिए, यानी जब भी पानी नहीं मिलता है। माघ बिहू चौदह से पंद्रह जनवरी को या असमिया कैलेंडर के दसवें महीने के पहले और दूसरे माघ में मनाया जाता है। बिहू के अवसर पर बांस से भेला घर बनाते हैं। मुक्तापुर गांव आंध्र प्रदेश तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली जिले में है। पोचमपल्ली जिले में पारंपरिक व्यवसाय है कालीन बुनाई, खिलौना बनाना यानी इत्र उत्पादन आदि। ये सारी चीज़ें आपको पोचमपल्ली में, यानी ये यहाँ के क्या है, पारंपरिक चीज़ें हैं जो बनाई जाती हैं। ये चीज़ें उस जगह के नाम से प्रसिद्ध हो गई हैं जहाँ उन्हें बनाया जाता है, जैसे कुल्लू शॉल, मधुबनी पेंटिंग, असम रेशम, कश्मीरी कढ़ाई आदि। अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में है। अबू धाबी की मुद्रा दिरहम है और ये प्रश्न आपका यहाँ से पूछ लिया जाता है। आपको कोई दूसरी मुद्रा दी गई होगी लेकिन आपको याद रखना है ये कौन सी आपकी दिरहम है। चित्तप्पन मलयालम में पिता का छोटा भाई, यानी चित्तप्पन किसे कहते हैं, तो ये पिता के छोटे भाई को कहते हैं मलयालम में। कुंजम्मा ये पिता के छोटे भाई की पत्नी होती है। केरल में कहीं पेड़ों कहीं फलों के पेड़ मिलते हैं जैसे नारियल, केला, कटहल, पपीता, सुपारी आदि। रेगिस्तान में उगने वाला एकमात्र पेड़ खजूर है। केरल में विभिन्न मसाले मिलते हैं जैसे तेजपत्ता, इलायची, काली मिर्च। गरम मसाला छोटी और बड़ी इलायची, लौंग, जीरा, दालचीनी, काली मिर्च, सौंठ आदि से बना होता है। यानी गरम मसाला बनाने में क्या क्या चीज़ों का इस्तेमाल होता है, तो ये इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है। और देखो ये पूरी evs का हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। जितनी भी आपकी ncert की बुक्स हैं तो video लंबी है तो आप इसे मैराथन की तरह देख करके पढ़िएगा, ठीक है, पूर्ण रिवीजन हो जाएगा। अगर आप इस video को कम से कम दो बार देखोगे तो आप के लिए एक बेहतर भूमिका निभाएगी। लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म भारतीय नौसेना में एक डॉक्टर हैं। लेफ्टिनेंट वहीदा परेड का नेतृत्व करने वाली पहली महिला हैं। वहीदा प्रिज्म जम्मू और कश्मीर के राजौरी जिले के थन्नड़ी से हैं। परेड में कुल आदेशों की संख्या छत्तीस होती है। प्रिज्म ऐसा कांच होता है जो सात रंग दिखाता है। तिब्बती जिसे भोटी भी कहा जाता है, लद्दाख में बोली जाने वाली भाषा है। भोटी भाषा में माँ को आमाले कहा जाता है। भोटी भाषा में पिता को आबाले कहा जाता है। आमा ले और आबा ले, ये आपको याद रखना है।
रेशम का कीड़ा अपनी मादा कीड़ा को उसकी गंध से कहीं किलोमीटर दूर से ढूंढ सकता है। यानी हमारे जो पशु पक्षी होते हैं तो ये एक दूसरे को अपनी गंध से ही पहचानते हैं। चींटियां चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा पदार्थ छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे की और हमारे शरीर की गर्मी से हमें ढूंढ लेता है। सड़कों पर सड़कों पर कुत्तों की भी अपनी जगह बटी होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते को, यानी एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया था। जैसे हमें इतने सारे रंग दिखाई देते हैं, उतने रंग जानवरों को दिखाई नहीं देते हैं। आमतौर पर माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देखते हैं। यानी जो जानवर दिन में जागते हैं वो यानी जितने रंग हम देख पाते हैं, मनुष्य देख पाता है, उतने रंगों को नहीं देख पाता, लेकिन कुछ रंग वो देख पाते हैं। लेकिन जो रात्रिचर होते हैं, जो सिर्फ रात में जागते हैं, तो वो हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देखते हैं, बाकी रंगों को वो नहीं देख पाते हैं। सांप के बाहरी कान नहीं होते, जमीन पर हुए कंपन को ही वह महसूस कर पाता है। जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर, चीता को देखकर एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक अलग तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वालों के लिए दूसरी तरह की आवाज़। यानी वो अपने साथियों को बता देते हैं कि जो हमारा दुश्मन है तो वो किस तरीके से आ रहा है, ठीक है, ज़मीन पर चल करके आ रहा है या फिर उड़ करके आ रहा है। मछलियाँ खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से पहले आने से कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगल में रहते हैं वे जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं, वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाले आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है। जैसा कि आप ये देखो, सन 2004 में दिसंबर में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई। उन्होंने वह इलाका खाली कर दिया। इस प्रकार इस जाति को लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बात करती है। वैज्ञानिकों का ये मानना है कि कहीं जानवरों की अपनी पूरी भाषा है। स्लॉथ भालू जैसे दिखते हैं पर ये भालू नहीं है। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे सिर लटकाकर मस्ती से सोते हैं। कितने घंटे सोते हैं? सत्रह घंटे। ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर पलते हैं, यानी उसी पेड़ के पत्तों को ही खाते रहते हैं। लगभग चालीस वर्ष के अपने पूरे जीवन काल में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। यानी ये उसी पेड़ पर सोते रहते हैं और वही अपने क्या करते हैं कि उन्हीं पेड़ के पत्तियों को खाते रहते हैं। ये पेड़ से नीचे भी नहीं उतरते हैं।
ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। अब देखो, अगर आपको इस video की भी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन करें, वहाँ आपको मिल जाएगी और आपको रिवीजन करने में मदद मिलेगी। बाघ की मूंछों से इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते जाते हैं। ये इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है, यानी अपना अपना एक क्षेत्र बांट लेते हैं। ये मल मूत्र से अपना क्षेत्र बांट लेते हैं और उसकी गंध से इनको ये पता चल जाता है कि यहाँ कोई दूसरा भी जानवर आया था। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध से झटको पहचान लेता है। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में, कराहना में, गर्जना में अलग अलग आवाज़, यानी गुस्से में उसकी आवाज़ अलग होती है, कराहने की अलग होती है, ठीक है, और गर्जना की अलग होती है, और बाघ इनको बुलाना हो तो अलग आवाज़। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ को भांप लेता है, यानी इतना अंतर कर पाता है कि जो पत्ते हिले हैं, ठीक है, वो किसी शिकार की वजह से मतलब हिल रहे हैं, आवाज़ हो रही है, या फिर आ, किसी हवा की वजह से, ठीक है, यानी शिकार और हवा दोनों में के अंतर को वो पहचान लेता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। बाघ इतना सतर्क जानवर है, लेकिन इस सब के बावजूद आज वो क्या है, खतरे में है। हाथी को उसके दांतों के लिए मार दिया जाता है, गैंडे को सींग के लिए मार दिया जाता है, शेर, मगरमच्छ और सांप को उनकी खाल के लिए मार दिया जाता है, कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। हमारे देश में बाघ और अन्य कहीं जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त होने का खतरा बढ़ गया है। हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कार्बेट नेशनल पार्क, राजस्थान के भरतपुर जिले में घाना। और ये प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, उत्तराखंड में कौन सा आपका ठीक है नेशनल पार्क है, राजस्थान में कौन सा है। इन जानवरों में, इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगलों को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते। सपेरे लोगों को कालबेलिया कहते हैं। कालबेलिया नाच में भी सांप जैसी मुद्राएं होती हैं।
इन जानवरों में कालबेलिया कहते हैं। कालबेलिया नाच में भी सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में केवल चार तरह के सांप ही जहरीले होते हैं और ये हैं नाग, करेत, दुबोइया, अफाई। और प्रश्न आपका यहाँ से बहुत पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी कि इनके प्रकार पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो कौन कौन से हैं और कितने तरीके के पाए जाते हैं ये जहरीले, तो ये चार तरह के। और ये आप देख पा रहे होंगे, ये आपका नाग, अफाई, दुबोइया, करेत, इन चारों की आपकी ये पिक्चर दी गई है, यानी फोटो है। अब बात करते हैं, सांप जब किसी को काटता है तो उसके दो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। अब देखो आपको याद क्या रखना है इसमें, दो खोखले जहर वाले दांत, ठीक है। ये आपको बदल के दे दिए जाते हैं, दो, चार, तीन, और वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं हम, ठीक है, असमंजस में पड़ जाते हैं। जहर के असर को खत्म करने वाली दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है और ये दवाई सीरम सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में मिलता है। आमतौर पर हमारे पेट के अंदर का तापमान लगभग तीस सेंटीग्रेड होता है। हमारे पेट का पाचक रस यानी एसिड अम्ल की तरह होता है। कालाहांडी में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है, फिर भी यहाँ के लोग भुखमरी का शिकार होते हैं। आत्रेयपुरम गांव आंध्र प्रदेश में स्थित है। दी गई तालिका में एक तरफ खाने की कुछ चीज़ों के नाम दिए गए हैं और दूसरी तरफ उन्हें एक एक, एक दो दिन खराब होने से बचाने के कुछ घरेलू उपाय, यानी आप इनको किस तरीके से बचा के रख सकते हो। अब देखो दूध को हम क्या करते हैं, दूध को हम उबालते हैं। पके हुए चावल एक कटोरे में डालकर पानी के बर्तन में रख सकते हैं। हरे धनिया को गीले कपड़े में लपेट करके रखना चाहिए। प्याज और लहसुन को खुले में रखते हैं नमी से बचा करके, यानी इन्हें आप नमी से बचा करके रख सकते हो। अचार रखने से पहले शीशी को धूप में सुखाया जाता है ताकि शीशियों में से नमी निकल जाए। अगर शीशी में थोड़ी सी भी नमी रह जाएगी तो अचार क्या है, सड़ जाएगा। कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो चूहों, मेढकों, कीड़े मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। यानी ये जो हमारे पौधे होते हैं ये क्या करते हैं कि जो भी छोटे जीव जंतु होते हैं उनका शिकार करते हैं और इन्हें शिकारी पौधे भी कहा जाता है। इनमें नीपेंथिस सबसे ज़्यादा मशहूर है। ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। और ये तीनों आपको अवश्य याद रखने हैं कहाँ कहाँ पाया जाता है, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है जिसके ऊपर पत्ती का एक ढक्कन लगा होता है। घड़े की खास खुशबू निकलती है, यानी घड़े से एक तरह की खुशबू निकलती रहती है जिसकी वजह से कीड़े खिंचे चले आते हैं, यानी इस खुशबू की वजह से कीड़े मकोड़े इसकी ओर आकर्षित होते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते।
कुछ बीज हवा में उड़कर बहुत दूर दूर तक पहुंच जाते हैं, कुछ बीज हवा में तो उड़ नहीं पाते, ये जानवरों की खाल और हमारे कपड़ों में अटक जाते हैं। यानी बीजों का प्रकीर्णन किस तरीके से होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। और ये आप देख पा रहे होंगे, ये आपका क्या है, निपेंथिस, यानी ठीक है, ये देखो इसके ऊपर ये क्या है, ये ढक्कन है पत्ती का, और ये कीड़ों को आकर्षित करके, यानी इसे शिकारी पौधा भी कहा जाता है। पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर छिटक देते हैं, जैसे सोयाबीन की फलियां पककर सूख जाती हैं तो छिटक कर बिखरने लगती हैं। यानी कुछ पौधे ही हैं जो अपने बीजों को छिटक देते हैं और ये दूर दूर तक बिखर जाते हैं और फिर इनसे नए पौधे बनते हैं। पिक्चर प्लांट यानी नेफेंथिस भारत में नहीं पाया जाता है। देखो प्रश्न आपके ज़्यादातर अब इसी तरीके से पूछे जाते हैं कि भारत में नहीं पाया जाता है। मेंढकों, कीड़ों और चूहों को चतुराई से फंसाता और खाता है। कीड़ों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की आवाज़ें निकालता है। मुंह छोटे छोटे कांटों से ढका रहता है। अब देखो इसका मुंह छोटे छोटे कांटों से नहीं ढका होता है, एक बल्कि एक पत्तीनुमा एक ढक्कन होता है, तो ये हमारा गलत हो गया। और कीड़ों को आकर्षित उच्च तारत्व नहीं करता है, बल्कि एक प्रकार की गंध होती है। मेंढक और कीड़ों को चतुराई से नहीं फंसाता है, बल्कि इसकी गंध के कारण ये इसकी ओर आकर्षित होते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। और भारत में नहीं पाया जाता है, ये भारत में पाया जाता है मेघालय में। अब देखो इसमें आपका फिर तो सभी कट गए, तो मेंढकों, कीड़ों और चूहों को अब चतुराई से ही मान लीजिएगा, क्योंकि ये चतुराई से ही फंसाएगा। ठीक है, तो चतुराई से फंसाना ये यानी इसकी तरफ आकर्षित होते हैं, तो सही बात है, चतुराई ही है, क्योंकि इसके अंदर एक खास प्रकार की गंध निकलती है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर बी, यानी मेंढकों, कीड़ों और चूहों को चतुराई से फंसाता है और खाता है। यानी आपको एक एक लाइन अवश्य पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं बेलक्रो की। ये घटना 1948 की है। एक दिन जॉर्ज मेंट्रल मेंट्रल सॉरी जॉर्ज मेस्ट्रल अपने कुत्ते के साथ सैर से लौटे। उन्होंने पाया कि उन दोनों पर बीज चिपके हैं। इन बीजों को अपने कपड़ों पर चिपका देखकर वे हैरान रह गए। झट माइक्रोस्कोप निकाला बीजों को बारीकी से देखने के लिए। बीजों में छोटे छोटे हुक थे, इनकी मदद से बीज कपड़ों के रेशों पर अटक गए थे। ये देखकर मेस्ट्रल को आइडिया आया बेलक्रो बनाने का। बेलक्रो से दोनों सतह चिपक जाती हैं और खुलने पर चरचर की आवाज़ होती है। तुमने बस्ते, कपड़े, जूते, पट्टे आदि में इसका इस्तेमाल देखा होगा। है न मज़ेदार किस्सा प्रकृति से प्रेरणा लेने का। हमारे यहाँ मिर्ची पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से लाए थे। अब ये सारे देश भारत में उगाई जाती है। यानी प्रश्न आपका बनेगा कि मिर्ची कहाँ से आई, तो ये पुर्तगाल से। हमारे यहाँ भिंडी अफ्रीका से आई है, गोभी मटर यूरोप से, चाय असम से, सोयाबीन चीन से, बीन अमेरिका से, बैगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर और केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, ये सब भारत में ही उगाई जाती हैं। ठीक है, तो भारत में ये सारी चीज़ें उगाई जाने वाली हैं।
अब चैप्टर है आपका बूंद बूंद दरिया, ठीक है, पानी वाला। तो बूंद बूंद दरिया दरिया अध्याय में 650 साल पुराना घड़सीसर नामक स्थान के बारे में बताया गया है। सर का अर्थ होता है तालाब। इसे जैसलमेर के राजा घड़सी ने लोगों के साथ मिलकर बनाया था। इसके घाट पर बनाए गए स्कूल में आसपास के बच्चे पढ़ने आते थे। तालाब इस तरह बनाया गया था कि जब एक तालाब पानी से भर जाता तब बाकी पानी बहकर नीचे बने हुए तालाब में चला जाता। इस तरह नौ तालाब एक दूसरे से आपस में जुड़े थे। अल बिरूनी एक यात्री भारत आए। अल बिरूनी उज्बेकिस्तान से, उज्बेकिस्तान देश से भारत आए थे। अल बिरूनी ने बहुत ही बारीकी से चीज़ों और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा। पानी के स्रोत हैं जैसे बावड़ी, तालाब, नौला, धारा आदि। ये सब क्या है? पानी के स्रोत हैं। कुएं सूखने की कुछ वजह, कहीं जगह मोटर लगाकर जमीन का पानी निकाला जा रहा है। तालाब जिनमें बारिश का पानी इकट्ठा होता था अब नहीं रहे। पेड़ों के आसपास और पार्क में भी जमीन को सीमेंट से पक्का कर दिया गया है, यानी कच्ची जमीन अब देखने को नहीं मिलती है। दड़की माई राजस्थान के अलवर जिले के एक गांव में रहती है। तरुण भारत संघ नाम की एक संस्था ने दड़की माई की तालाब बनाने में मदद की। वैसे तो सभी सागरों के पानी में नमक होता है, लेकिन मृत सागर दुनिया का सबसे नमकीन सागर है। इतना नमकीन कि लगभग एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक। मृत सागर में हम तैर सकते हैं, जैसे आराम से लेटे हों, मृत सागर में डूबते नहीं हैं। अब बात करते हैं दांडी यात्रा की। यह घटना 1930 की है। भारत की आज़ादी से पहले बहुत सालों से अंग्रेजों के आम लोगों के नमक बनाने पर रोक लगाई हुई थी। ऊपर से नमक पर भारी टैक्स भी लगा दिया। इस कानून से तो लोग अपने घर के इस्तेमाल के लिए भी नमक नहीं बना सकते थे। भला बताओ, नमक जैसी चीज़ के बिना गुजारा कैसे हो? लोगों को मजबूरी में दुकानों से महंगा नमक खरीदना पड़ता था। इस बात से लोग बहुत नाराज़ थे। गांधी जी का कहना था, ये चीज़ें, जो चीज़ें हमें कुदरत ने दी हैं, उसे बनाने पर बंदिश कैसी। उन्होंने लोगों के साथ मिलकर अहमदाबाद से डांडी के समुद्र तट तक एक लंबी यात्रा की और इस कानून को तोड़ा। जानते हो नमक कैसे बनाया जाता है? समुद्र के पानी को जमीन पर क्योरियों में भर दिया जाता है। तेज धूप में पानी सूख जाता है और नमक के ढेर वहीं रह जाते हैं।
दिल्ली के स्कूलों में एनीमिया के कारण परेशानी। 17 नवंबर 2007 दिल्ली नगर निगम के स्कूलों से स्कूलों में हजारों बच्चे अनीमिया का शिकार हैं। इससे बच्चों की शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर असर होता है। इस कारण बच्चे ठीक से बढ़ नहीं पाते और उनमें फुर्ती भी कम होती है। जो कुछ पढ़ाया जाता है उसे समझने में भी परेशानी होती है। आजकल इन स्कूलों में बच्चों के हेल्थ कार्ड बन रहे हैं, उनकी जांच भी चल रही है। अनीमिक बच्चों को आयरन की दवाइयाँ दी जा रही हैं। अनीमिया खून की कमी से होने वाली बीमारी है। लार्वे पतले पतले छोटे भूरे रंग के कीड़े होते हैं। मच्छर पानी में अंडे देते हैं। रोनाल्ड रॉस को दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। 1905 में मरते हुए भी वे कह रहे थे, कुछ ढूंढ लूंगा, नया ढूंढ लूंगा। ग्रुप लीडर के गुण: बाकी लोगों का सामान उठाने में मदद करना, पूरे ग्रुप के आगे बढ़ जाने पर ही आगे बढ़ना, जो चल न पाए उसे हाथ पकड़कर चढ़ाना, ये ग्रुप लीडर के कुछ तथ्य होते हैं। कांच की स्लाइड पर खून की बूंदें मलेरिया मादा मच्छर यानी मादा मच्छर एनाफिलिस से फैलता है। तो आपका मलेरिया किससे फैलता है? मलेरिया आपका आ, मादा मच्छर से फैलता है। ठीक है, ये प्रश्न आपका यहाँ से बनता भी है। डॉक्टर मरियम स्लाइड को माइक्रो माइक्रोस्कोप से देखते हुए इस माइक्रोस्कोप से एक चीज़ हजार गुना बड़ी दिखती है, इसीलिए खून के अंदर ही अंदर की बारीकियां साफ दिखाई पड़ती हैं। कहीं माइक्रोस्कोप से तो इससे भी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबालकर और छानकर ही इसका इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां, इनमें आयरन यानी लोहा होता है। मक्खियां पेट की समस्याओं जैसे रोग फैलाती हैं। शैवाल एक प्रकार का पौधा है जो बरसात के मौसम में ज़्यादा फैलता है। वैज्ञानिक जिसने मच्छर के पेट में झांका, रोनाल्ड रॉस। जब लोग मलेरिया के बारे में नहीं जानते थे तब लोगों को लगता था कि ये खराब हवा की बीमारी है। ठीक है, तो आज की video में हम सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे। कल हम फिर मिलते हैं अगली video में, यानी सिर्फ दो video में ही हम इस पूरे चैप्टर को ख़त्म करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि फिर video ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आप video को अवश्य पूरा देखें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। कल की video के लिए भी तैयार रहें। हम पूरी ncert की बुकों का रिवीजन कर रहे हैं evs के लिए, और evs में आपके पूरे के पूरे नंबर ये क्लास आपकी अवश्य आपको दिलवाएंगी। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।